कि जब प्रोपेगेंडे फैलाए जाएं, झूठ फैलाया जाए, इल्ज़ाम लगाया जाए, तो हमें बगैर सोचे समझे किसी पे तबसरा नहीं करना चाहिए। है लोग इस तरह से मक्कारियाँ करते हैं ना, हकीकत को इस तरह छुपाते हैं कि उसको सामने लाना बड़ा मुश्किल होता है। आप पुराने वाक़यात देखें, सूरह बकरा में गाय का वाक़या है ना कि बनु इसराइल में एक आदमी कत्ल हो जाता है, तो कत्ल हो जाता है तो कातिल कौन है इसका पता लगाना उस वक्त किसी के बस का था ही नहीं। कुछ ऐसे मक्कार होते हैं कि किसी का कत्ल करके, किसी का खून करके कातिल को ऐसा अंडरग्राउंड करते हैं, ऐसा छुपाते हैं कि उसका नाम नहीं आता है और किसी और के सर पे इल्ज़ाम डाल देते हैं। चुनांचे जो सूरह बकरा के आते हैं ना कि गाय ज़बह करो, तो उसका पस मंज़र ये है, बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि एक बंदे ने एक आदमी को कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद उसकी लाश को उठा के किसी और के दरवाजे पर रख दिया ताकि कत्ल का इल्ज़ाम इस पे लग जाए। अब हुआ क्या, मारा किसी और ने, इल्ज़ाम किसी और पे लग गया। अब इस हकीकत से पर्दा उठाना था कि भाई ये जो मकतूल है जिसको मारा गया, आखिर इसका कातिल है कौन? कातिल पकड़ ही में नहीं आ रहा, कातिल तक कोई पहुंच ही नहीं पा रहा है। तो अब उसका हल यही निकाला अल्लाह ताला ने, एक ऐसा हल पेश किया जिसको कोई झुटला ही नहीं सकता। और उसका यानी कोई गवाह नहीं, कोई सबूत नहीं, कोई एविडेंस नहीं। अब कातिल है कौन? तो अल्लाह ताला ने कहा कि भाई इसका सबसे बेहतरीन, अल्लाह ताला ने कहा कि इसका सबसे बेहतरीन तरीका क्या है कि जिसको मारा है इसको दोबारा ज़िंदा कर दो, ये ज़िंदा करके खुद बताएगा कि मुझे किसने मारा। तो बाकायदा उसके लिए उसका प्रोसेस जो बताया गया है कि गाय ज़बह करो, गाय का गोश्त इस पे, इसकी लाश पे मारो, ये ज़िंदा होकर बता देगा मुझे किसने मारा। तो वैसे ही किया गया। उसके पूरा लंबा लंबा वाक़या है, लंबी कहानी है कि गाय को तलाश करने में बनु इसराइल ने क्या क्या सवालात किए। बिल आखिर फाइनली वो एक गाय को लाते हैं, ज़बह करते हैं, उसकी गोश्त को उस लाश पे मारते हैं, वो आदमी ज़िंदा होता है और बताता है कि मुझे किसने मारा है। तो आप अंदाज़ा करें कि उसको अगर अल्लाह ताला ने दोबारा ज़िंदा नहीं किया होता तो इस सच्चाई को सामने लाने का धरती पे कोई एविडेंस नहीं था कि इसको किसने मारा है। धरती पर इसका कोई सबूत नहीं था, कोई एविडेंस नहीं था कि इस आदमी को किसने मारा है। इसको सच्चाई को सामने लाने के लिए कातिल को ऐसा अंडरग्राउंड किया था, ऐसा छुपाया था कि अल्लाह ने उस कातिल को सामने लाने के लिए, एक्सपोज करने के लिए, उस कातिल को बेनकाब करने के लिए लाश ही को ज़िंदा कर दिया अल्लाह ताला ने कि जो मरा है चल तू ज़िंदा हो, तू ही बता तुझको किसने मारा है, क्योंकि इससे बड़ा कोई सबूत नहीं हो सकता कि किसने मारा है। यानी मरने वाला खुद बोल दे कि हमको किसने मारा। इसलिए मरने वाला आज के दौर में भी अगर कोई मरने वाला यानी मरने से चंद मिनट पहले अगर कोई स्टेटमेंट दे दे कि मुझे किसने मारा है, तो उसका बहुत असर होता है। वो वो स्टेटमेंट बहुत अहमियत का हामिल होता है। सही बुखारी की हदीस है ना कि एक औरत को कुचल के, पत्थरों से सर कुचल के उसको मार दिया मार दिया गया। अब उसको जब उस औरत को देखा गया कि मरती हुई हालत में तो उठा के लाया गया उसको और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, तो कातिल तो मर के भाग चुका, वहाँ भी कोई एविडेंस नहीं कि किसने मारा। तो उस औरत के सामने कुछ लोग आए और जिन लोगों पे शक था उसका नाम बताने लगे। सही बुखारी की हदीस सही है कि क्या तुम्हें इसने मारा है, तो ऐसे खामोश लेटी हुई। फिर क्या तुम्हें इसने मारा है, तो फिर एक और नाम आया, क्या तुम्हें इसने मारा है, तो उसने फ़अशारत विरासिया नाम, उसने अपने सर के इशारे से कहा कि हाँ इसी ने मुझे मारा। बोल भी नहीं, सिर्फ इशारा किया। उस इशारे की बुनियाद पर उसको इतना बड़ा एविडेंस माना गया कि उसको पकड़ के उसको कत्ल करवा दिया गया जिसने इसको मारा था। इस्लाम में खून का बदला खून है। तो देखें जो मकतूल है जिसको मारा गया है उसका स्टेटमेंट कितना अहम होता है कि अगर वो मरने से पहले बयान दे दे कि मुझे किसने मारा है तो वो सबसे अहमियत का हामिल होता है। और ये जो बनु इसराइल का वाक़या है तो, तो मर चुका था, मरने के बाद दोबारा जिंदा करके अल्लाह ने उसे से बोलवाया तू बता तुझको किसने मारा है। तो किसी भी वाक़े में अगर जिसको मारा गया है, जिसको शहीद किया गया, कत्ल किया गया, अगर उसका खुद का स्टेटमेंट है कि मुझे किसने मारा है, तो बताइए उससे ज़्यादा अहम बात क्या हो सकती है।
ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफ़े का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरन।